नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। दुनिया के लोग भले ही 1 अप्रैल को मूर्ख दिवस के तौर पर मनाते हैं, बल्कि भारत के दृष्टिकोण से आज का दिन बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है। भारत में पहली बार आज ही के दिन भारतीय वायुसेना के एयरक्राफ्ट ने उड़ान भरी थी और आज ही के दिन RBI की स्थापना हुई थी। तो आइए जानते हैं क्या है भारतीय वायुसेना का इतिहास। 1 अप्रैल 1933 को ही भारतीय वायुसेना के पहले एयरक्राफ्ट ने उड़ान भरी थी। इसी दिन वायुसेना के पहले दस्ते का गठन भी हुआ था। भारतीय वायुसेना का इतिहास की जड़ें ब्रिटिश काल से जुड़ी हुई हैं। भारतीय वायुसेना का गठन 8 अक्टूबर 1932 को हुआ था, लेकिन उसके पहले एयरक्राफ्ट की उड़ान 1 अप्रैल 1933 को हुई थी। इसी दिन पहले भारतीय वायुसेना के दस्ते का गठन हुआ था। आजादी के बाद भारतीय वायुसेना ने हर मौके पर अपनी उपस्थिति दर्ज करवाई और 1965 के युद्ध में सक्रिय होने के बाद कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। 1 अप्रैल 1933 में पहला दस्ता आजादी से पहले वायुसेना को रॉयल इंडियन एयरफोर्स कहा जाता था। उस समय इसमें 6 आरएएफ ट्रेंड ऑफिसर और 19 हवाई सिपाही के अलावा 4 वेस्टलैंड वापित आईआईए सैन्य सहयोग विमान थे। उस समय सेना में 5 पायलट थे। भारतीय वायुसेना के स्थापना के समय इसे ब्रिटिश राज की सहायक वायुसेना के तौर पर बनाया था। आजादी के बाद इसमें से रॉयल शब्द हटा लिया गया। पहले 5 पायलट कौन थे? पहले 5 पायलट हरीश चंद्र सरकार, सुब्रोतो मुखर्जी, भूपेंद्र सिंह, आजाद बख्श अवान और अमरजीत सिंह थे। छठे अफसर के तौर पर जे एन टंडन को शामिल किया गया था, लेकिन उनकी ऊंचाई कम होने के कारण उन्हें केवल लॉजिस्टिक ड्यूटी सौंपी गई थी। सभी 5 पायलटों को 1932 से आरएएफ कर्नलवेल के लिए पायलट ऑफिसर के तौर पर कमीशन्ड किया गया था। द्वितीय विश्व युद्ध में भूमिका। सुब्रोतो मुखर्जी बाद में भारत के पहले चीफ ऑफ एयर स्टाफ बने थे। वहीं द्वितीय विश्व युद्ध से पहले SP engineer K K Majumdar, Narendra Diljit Singh, Henry Raghunandan, R H D Singh, Baba Mehar Singh, N Goyal, Pritpal Singh और अर्जुन सिंह को भारतीय वायुसेना में शामिल किया गया।
भारतीय वायुसेना ने द्वितीय विश्व युद्ध में अहम भूमिका निभाई थी। द्वितीय विश्व युद्ध में बर्मा और थाईलैंड में स्थित जापान के एयरबेस ठिकानों पर हमलों में अहम भूमिका निभाई। रॉयल शब्द और उससे छुटकारा 1945 को भारतीय वायुसेना के द्वितीय विश्व युद्ध में योगदान को देखते हुए किंग जॉर्ज ने भारतीय वायुसेना के आगे रॉयल शब्द लगा दिया। इसके बाद से ही 1950 तक ही भारतीय वायुसेना को रॉयल इंडियन एयरफोर्स के नाम से जाना गया। 1950 भारत के गणतंत्र बनते ही रॉयल शब्द हटा और वायुसेना को भारतीय वायुसेना नाम मिल गया। भारतीय वायुसेना की आजादी के फौरन बाद ही उसकी बहुत ज्यादा जरूरत हुई, जब पाकिस्तान के कबायलियों ने जम्मू कश्मीर पर हमला बोल दिया। जैसे ही कश्मीर के राजा हरि सिंह ने भारत के साथ विलय कर हस्ताक्षर किए, भारतीय वायुसेना से फौरन श्रीनगर में भारतीय सैनिकों को पहुंचाने का काम किया, जो इस युद्ध में एक निर्णायक कदम साबित हुआ। 1965 के युद्ध में पहली सक्रिय भूमिका गणतंत्र के बाद से भारतीय वायुसेना ने कई मौकों पर देश के लिए अपनी उपयोगिता सिद्ध की। उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध में भारतीय वायुसेना का व्यापक उपयोग नहीं हो सका। 1965 के भारत पाक युद्ध में पहली बार भारतीय वायुसेना सक्रिय रूप से युद्ध में शामिल हुई। इसके बाद भारतीय वायुसेना ने पीछे मुड़कर नहीं देखा। पहली बार जब पूर्वोत्तर में घुसकर आजाद हिंद फौज ने तिरंगा फहराया। 1965 के युद्ध के बाद 1971 में बांग्लादेश की आजादी, उन्नीस सौ चौरासी में ऑपरेशन मेघदूत के जरिए सियाचिन ग्लेशियर पर कब्जा, 1999 में कारगिल युद्ध में भारतीय वायुसेना ने हर मौके पर देश के सेना के साथ देते हुए अपनी शानदार उपस्थिति दर्ज करवाई। इसके अलावा देश में बाढ़, भूकंप जैसी आपदाओं में भी भारतीय वायुसेना ने उम्मीद से बढ़कर देशवासियों की सेवा की है। वहीं अब बात करते हैं आज के दिन के इतिहास की। आज ही के दिन RBI की स्थापना हुई थी। आज के दिन इनकम टैक्स की शुरुआत हुई। भारत में 1 अप्रैल 1935 को रिजर्व बैंक की स्थापना हुई और 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को इसका राष्ट्रीयकरण किया गया। यह केंद्रीय बैंकिंग प्रणाली है। नई दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई में इसके क्षेत्रीय कार्यालय हैं। 1912 भारत की राजधानी को औपचारिक रूप से कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित किया गया। 1935 में इंडियन पोस्टल ऑर्डर की शुरुआत हुई। 1930 में विवाह के लिए लड़कियों की न्यूनतम आयु 14 वर्ष और लड़कों की 18 वर्ष निर्धारित की गई।
1976 में टेलीविज़न के लिए एक पृथक निगम की स्थापना की गई, जिसे दूरदर्शन नाम दिया गया। अमेरिका में एप्पल की स्थापना आज ही के दिन हुई थी। फ्रांस में इस दिन को मूर्ख दिवस के रूप में मनाने की शुरुआत हुई थी। 2004 में गूगल ने जीमेल का ऐलान किया। 2010 में प्रथम नागरिक राष्ट्रपति प्रतिभा सिंह पाटिल का ब्यौरा दर्ज कराने के साथ ही देश में पंद्रहवीं जनगणना का काम शुरू हो गया।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।